लेकिन मैं जो देख करके आया हूँ 19 दिन PGI में, मैं वो सच्चाई आपको बताना चाहता हूँ, सदन के माध्यम से उत्तर प्रदेश को बताना चाहता हूँ, और सदन के माध्यम से अपने सभी मानियों को भी बताना चाहता हूँ, कि कोई गलक फैमी में न रहे, हम तो ये कह भगवान से प्राचना करेंगे कि किसी को कुरोना ना हो हमारे ही बगल में अब हम लोगों के बीच नहीं है सरगी चेतन सिंग चौहान जी मैं तेरा नमबर बेट पर था और वो चौदा नमबर बेट पर था अगर नेता सदन सुनेंगे तो आप भी आश्चर रह जाएंगे मैं 11 जुलाई को दुपहर में एडमिट हुआ और मानी मंती जी 11 जुलाई की साम को पांच बजे एडमिट हुए और अब मैं जो कहने जा रहा हूँ वो दुरभाग्य है हमारा भी मान्यों का भी और जो लोग अस्पताल में भरती हो रहे हैं उनका भी आठ लोगों का वार्ड मानी जी आठ लोगों का वार्ड जहां आठ करोना संक्रमित लोग होते हैं डाक्टरों की नर्सों की और वहाँ की टीम आती है तो गेट से ही पूछते हैं कि चेतन कौन है तो मानी मंती जी क्योंकि बहुत सरल थे उन्होंने हाथ खड़ा किया टीम आती है उन्होंने का चेतन आपको कब हुआ कुरोना तो उन्होंने अपनी बात बताई तो फिर एक दूसरा स्टाप बोलता है चेतन क्या करते हो तुम वो कुर्टा पैजामा में थे मैं तो पैंट सर्ट में था कर तो मानी मंती जी ने कहा कि मैं कैमरेट मंती हूँ तो एक स्टाप ने कहा कि कहा के तो उन्होंने कहा उत्तर प् मत्मी जी से बात कर सकते हैं लेकिन मुझे ये भरोसा हुआ कि जब मानी मंती जी ने कह दिया कि मैं उत्तर प्रदेश सरकार का कैबलेट मंत्री हूँ तब सायद वो चेतन जी कहेंगे या थोड़ा आधर करेंगे लेकिन ये सुनने के बाद भी जब PGI के स्टाप ने कहा कि चे कैबिनेट मंत्री के बाद कौन होता है मुख्य मंत्री तिस्का मतब उत्तर प्रदेश में केवल योगी आधित नाजी का सम्मान होगा अगर सर्मा जी को करोना हो गया तो आपके साथ क्या बेवहार होगा आप सोच नहीं सकते हैं हम नहीं चाहते हैं हम तो भगवान से प्र कौन है चली आप नहीं प्रभाव में आ रहा है कि ये योगी सरकार के कैबिनेट मंत्री है ये वो हैं जो देश के लिए क्रिकेट खिलते थे तो उस डाक्टर ने का अच्छा ये वो चेतन है और ये कहते हुए डाक्टर और स्टाप पूरा चला गया वो दो दिन तक हमारे बगल में रहे मतरब कोई मतरब वो मैं ये कह सकता हूँ कि जिस घुटन में थे वो मानिस सरमाजी नहीं महसूस कर सकते और मुझे जो सब्द नहीं कहना चाहिए वो कुरोना से हमको आपको छोड़ के नहीं गए सरकार की आविवस्था से हमको आपको छोड़ करके गए गंभीर मामला और मन्वर मैं दूसरी बात बता रहा हूँ मैं उन्नीस अब हमारा क्यों दर्द सुन लिए जी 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 मैं उन्नीस दिन तक एड्मिट था 11 दिन हमारी फिर टेस्ट हुआ मैं फिर पाश्ट्यू आ गया फिर चार दिन बात टेस्ट हुआ फिर पाश्ट्यू आ गया हमारे मान्नी राष्ट्य अद्वेक्स हमारे नेता मान्नी अखिलिश स्यादो जी ने फोन से हमसे कहा कि सरकार का साथना देश हो गया है कि तुम घर पर लह करके ठीक हो सकते हो इस सरकार की बेवस्था पर भरोसा मत करो और जांच करा करके आप लिख करके देख आओ कि हमको इलाज नहीं कराना हम होम कॉरंटीन रहना चाहते हैं अब मैं वो बात बताने जा रहा हूं मानिवर आपको मैंने राश्टी अदेजी से अंडोध किया कि एक जांच और करा लेते हैं हो सकता है कि हम निगेटिव आया हमारी एक जांच हुई जिसमें मैं पाश्टिव आया नर्स ने कहा कि आप पाश्टिव हैं डाक्टर की टीम आ आई तो उन्होंने कहा कि आपका रेपर बदल गया था इसलिए साम को तीसरा टेस्ट होगा जब तीसरा टेस्ट हुआ तो सुबह हमने पूछा कि हमारी रिपोर्ट क्या है तो डाक्टरों ने कहा कि आपका सेंपल बदल गया है इसलिए आपका चोथा टेस्ट होगा हमारा चोटा टेस्ट हुआ। चोटे टेस्ट में मानवर जानते क्या हुआ। पहला पेसंट हूँ सरकार के निर्देश के बाद जो यह लिख करके आया कि मुझे नहीं इलाज कराना मैं यह नहीं कह रहा हूं कि हम सभी डाक्टरों पर सवाल खड़ा कर रहे हैं डाक्टर भगवान की तरह दिखता हमको भी 19 दिन भगवान की तरह दिखा और हम भगवान की तरह मानते हैं लेकिन यह आप विवस्ता की कैसे हैं